दाल के फरे तो आप बहुत खाए होंगे। आज मैं कुछ डिफरेंट स्टाइल में हरे मटर का फरा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे आप हरी चटनी, लाल चटनी या सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हैं। खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है और बनाने में एकदम आसान है। हेलो एवरीवन, मैं Lakshmi Rawat, welcome back to my channel Lakshmi veg kitchen and lifestyle. तो मटर का फरा बनाने के लिए सबसे पहले हम फरे का स्टफिंग तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दिया है एक चम्मच, और तेल गर्म होने के बाद आधा चम्मच जीरा और चुटकी भर हींग डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मोटे टुकड़ों में कटे हुए अदरक, साबुत लहसुन और दो कटी हुई हरी मिर्च, जिसे मैंने मोटे टुकड़ों में कट किया है। तो इन चीज़ों को अच्छे से हम भून लेंगे इसमें और बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी बनी थी। अब इसमें हम एकदम फ्रेश मटर ऐड कर रही हूँ मैं एक कटोरी, और मटर ज़्यादा कड़ा वाला नहीं होना चाहिए, जो खाने में मीठा लगता है वही मटर यूज़ करना है, तभी जो है नाश्ता बढ़िया बनेगा। तो यहाँ पर मटर को भूनते हुए तीन मिनट हो गया है। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पर मैं चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर या फिर नींबू का रस डाल सकते हैं।
अगर आपको ज़्यादा मसाला खाना पसंद है तो यहाँ पर मसाला की जो मात्रा है उसे बढ़ा सकते हैं। अब इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दी हूँ और नमक को भी अच्छे से मिलाते हुए हम एक मिनट भून लेंगे मटर को। और इसमें लास्ट में हम डालेंगे गरम मसाला। तो चुटकी भर मैं गरम मसाला ऐड कर दी हूँ, इससे जो है फरा और भी टेस्टी लगेगा। अब मिलाने के बाद गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो मटर अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसको हम पीसने के लिए मिक्सी का जार ले लिए हैं। अब इसमें हम मटर का जो मिश्रण है उसे हम डाल देंगे और यहाँ पर मैं थोड़े से हरा धनिया भी डाल दी हूँ ताकि इससे जो है इसका टेस्ट और भी अच्छा लगेगा खाने में। तो चलिए हम पीस लेते हैं ढक्कन लगा करके। तो यहाँ पर देखिए मैंने दरदरा ही पीसा है मटर को, ज़्यादा एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। तो चलिए इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ।
दोस्तों, मटर का फरा बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। इसके आगे और फरा एकदम फीका लगेगा। और मेरे चैनल पे तीन चार फरे की रेसिपी अपलोडेड हैं, आप अगर नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। वहाँ पर आपको उड़द दाल के फरे, चना दाल के फरे, गोभी के फरे आपको देखने को मिल जाएँगे। तो मैं एंड स्क्रीन पे वीडियो लगा दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो स्टफिंग तैयार है, अब इसका हम पूरी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने चावल का आटा ले लिया है। इसे आप गेहूँ के आटे के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन चावल के आटे के साथ ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इसका मैं लोई काट ली हूँ तो इसका हम गोल गोल पेड़ा तैयार कर लेंगे। तो पेड़ा मैंने थोड़ा बड़े साइज़ का लिया है।
अब इसमें सूखा आटा लगा देंगे और इसको हम गोल गोल रोटी की तरह बेल लेंगे। आटा लगाने से जो है ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और अच्छे से ये गोल गोल बेल जाएगा। और देखिए ये गोल गोल घूमने लगा है। इससे जो है ये चारों तरफ़ से एकदम इसका जो शेप है वो बराबर आता है, कहीं मोटा पतला बिल्कुल भी नहीं रहता है। तो देख लीजिए गोल गोल घूम रहा है। तो इसको बड़ा रोटी की तरह मुझे बनाना है, इसलिए मैंने इसका जो पेड़ा है वो बड़ा साइज़ का लिया था। अब हम गिलास से इसे कट करेंगे। तो आप जिस साइज़ का फरा बनाना चाहते हैं उसी साइज़ का आप बनाइए। और अगर आप छोटा छोटा पूड़ी एक साथ मतलब अलग अलग बनाना चाहते हैं तो उसमें बहुत टाइम लगेगा, इसलिए मैं इसी तरीके से बनाती हूँ, बहुत जल्दी बन जाता है। तो यहाँ पर देखिए सारे पूरी मैं बना ली हूँ और एकदम बढ़िया गोल गोल लग रहे हैं देखने में। तो चलिए हम स्टफिंग को भर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्टफिंग ले लिया है मटर का और यहाँ पर मैंने भर दिया है। और इसको हल्के से हाथों से थोड़ा सा प्रेस करते हुए दबाना है, ज़्यादा नहीं दबाना है, बस हल्का सा इसे फरे का शेप देना है। तो यहाँ पर एक फरा तैयार हो गया है। तो इसी तरीके से बाकी फरे भी हम बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है, इसमें ज़्यादा झंझट भी नहीं लगता है। और नेक्स्ट रेसिपी आपको क्या देखना है आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, तो मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर दूसरा फरा भी हमारा बनकर तैयार हो गया है, ये देखिए। तो ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हमने फरे को भरकर तैयार कर लिया है। तो अब इसको हम स्टीम करेंगे, यानी भाप से पकाएंगे। तो उसके लिए देखिए नीचे मैंने पतीले में पानी रख दिया है और उसके ऊपर यहाँ पर देखिए छेद वाली थाली रख दिया है। इससे जो है भाप से अच्छे से पक जाएगा।
अब हम फरे को ढककर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। तो पंद्रह मिनट हो गया है, आइए मैं चेक कर लेती हूँ। तो फरा हमारा एकदम रेडी है बनकर और इसका देखिए मटर का कलर भी हल्का चेंज हो गया है। तो चलिए मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसे मैं ठंडा होने के लिए बाहर निकाल लेती हूँ। और उसके बाद हम इसका करेंगे एक बढ़िया सा प्लेटिंग। तो यहाँ पर देखिए मैंने प्लेटिंग कर लिया है और इसे आप किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिएगा। अगर वीडियो में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, उससे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। तो मैं इसी तरीके से नए नए रेसिपी लेकर आती रहूँगी। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।